जैसे कि ये चेयर का है model, इसको अगर हमें बनाना है इस तरह का चेयर का model, काफ़ी डिटेल तो पता नहीं है, फिर भी कुछ कुछ जो समझ में आ रहा है हमें उसको देख के हमें बनाना है, तो कैसे कर सकते हैं। जैसे हमें समझ में आता है कि जैसे कि एक बेस है, एक गोला सर्कल टाइप का, उसमें से ये फ्लावर बन रहे हैं ऐसा कुछ, ठीक है, हाथ बन रहा हो जो भी बोल लो, हाथ जैसा दिख रहा है या फ्लावर जैसा दिख रहा है, तो ये आ, बन रहा है। तो वैसे हमें कुछ क्रिएट करना पड़ेगा, यानी कि ऐसे एक शेप लेना पड़ेगा सर्कल टाइप का पहले तो। तो एक सिलेंडर ले लेते हैं, एक सिलेंडर, सिलेंडर के ऊपर कैप कर लेते हैं, कैप ऐड कर लिया मैंने। कैप के अंदर मैं एक और सेगमेंट दे देता हूँ, एक और सेगमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। अब जैसे कि इसके अंदर फ्लावर कितने बन रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक इधर पे हो सकता है दस हो गया, ग्यारह बारह तेरह, ग्यारह बारह तेरह, तेरह के आसपास। तो इधर भी मेरे पास उतने कुछ होने चाहिए सेगमेंट्स भी। तो इधर मेरे पास बन रहे हैं कितने, तो मेरे को कम करना होगा, फोर्टीन कर लिया मैंने, ठीक है। तो अभी मैं इधर पे से इसमें से ही निकालूंगा, इसमें से ही ये फ्लावर्स को क्रिएट करेंगे इसमें से ही। तो करते हैं, एडिट पॉली करते हैं, ये लिया, तो इसको तो भी ठीक है। तो इसको मैं करता हूँ एक्सट्रूड। ये क्या है कि ऐसा फैला हुआ है, राइट। तो अभी हमारा ये फैल रहा नहीं, एक ही साइड पे जा रहा है। तो पहले तो हम लोग को क्या करना होगा ना, इसको फैलाने के लिए क्या कर सकते हैं, एक बार एक्सट्रूड करते हैं, फिर फैलाने के लिए देखता हूँ क्या कर सकता हूँ मैं। और मैं इसको ऐसे करूँगा, ये लिया मैंने, फिर ऊपर के फेसेस को सिलेक्ट किया और फिर से करता हूँ एक्सट्रूड, और इस बार एक्सट्रूड मैं करूँगा तो इसमें देखो ऑप्शंस आते हैं, ग्रुप, लोकल या पॉलीगॉन। मैं पॉलीगॉन लेता हूँ, ठीक है। तो पॉलीगॉन लेके फाइन, यस राइट, फिर करता हूँ मैं स्केल, स्केल डाउन किया मैंने। फिर एक बार मैं इसको करता हूँ स्मूथ करके देखते हैं क्या बन रहा है। स्मूथ करके देखते हैं भाई, इतना सब कुछ किए तो है, इस पर क्या हमारे पास क्या रिजल्ट आ रहा है इसके साथ में स्मूथ करने के बाद, ये भी देख लेते हैं। ठीक है, कुछ कुछ रिजल्ट हमारे पास आ गया कुछ इस तरह का। और अभी इसमें क्या शेप्स करने बाकी हैं, राइट। तो अभी क्या है, इसमें बीच में मेरे को सेगमेंट्स बनने चाहिए, थोड़े से उठने भी चाहिए, एक खुला हुआ दिखना चाहिए। अभी ये क्या हमारा पतला सा दिख रहा है, खुला जैसा फील नहीं आ रहा है, तो सेगमेंट्स ऐड करने पड़ेंगे फुला हुआ दिखने के लिए, क्योंकि इसके बीच में क्या कवर नहीं है तो इसकी वजह से क्या है पचक जा रहा है यहाँ पर। तो इसको कवर करने के लिए मैं इनमें सब में रिंग करता हूँ एंड एडिट एक क्या करता हूँ ऐड करता हूँ इसमें। कनेक्ट करने के लिए मैं यहाँ पर से क्लिक कर रहा हूँ, क्लिक आ गया बीच में कनेक्ट। ठीक है, मैं एक काम करता हूँ अपने ऑब्जेक्ट का जो कलर है ना उसको चेंज करता हूँ ताकि कंफ्यूजन कम हो। हाँ दिख रहा है लाल कलर का जो आ रहा है हमारा कनेक्ट हो रहा है, यहाँ पर कनेक्ट करते हैं, फिर स्मूथ करते हैं। हाँ अब सही है ना, तो मस्त फ्लावर बन रहा है। थिकनेस आ रही है बीच में, देख सकते हो इसके बीच में थिकनेस आ रही है, क्योंकि इसके बीच में मैंने सेगमेंट डाल दिया तो इस सेगमेंट की वजह से इधर भी थिकनेस क्रिएट हो रही है। अब मैं बीच में भी एक सेगमेंट डाल दूँ तो बीच में भी थोड़ा सा और थिकनेस बन जाएगा, क्योंकि एक एक के अंदर एक सेगमेंट ऐड कर देंगे तो मतलब कि हम लोग को सेगमेंट ऐड करना है कहाँ पर, इधर पे सेलेक्ट कर लीजिए, एक करो रिंग, ठीक है, फिर करते हैं कनेक्ट। एक सेंटर में एक और बन गया सेगमेंट, तो मैं फिर से एक्सट्रूड करता हूँ तो देखो और थिकनेस हो गई है और मोटाई हो गई इस पर। ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, फिर एजेस पे आऊँगा, इस पर शो एज पे क्लिक करते हैं ताकि मैं इधर से मॉडिफाई कर सकूँ इनको आराम से। जैसे कि मेरे को अभी सेंटर वाला इसको मूव आगे की तरफ खींचना है, लाइक ऐसा मोटा बनाने के लिए। जैसे अभी ऊपर वाला ये है तो इसको मेरे को नोक बनाना है, अब ये नोक नहीं बन रहा है तो ऊपर वाले को भी हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, लाइक इसको। एक मिनट, इसको भी सेगमेंट्स को लेते हैं। ये जो है थोड़ा सा इसको ऊपर करना होगा, लूप हो जाएगा कि नहीं, साइड से करता है। नीचे का जो ये वाला है ना एजेस, तो थोड़ा ऊपर ले लेते हैं, स्मूथनेस और बढ़ाते हैं। ठीक है, अब जैसे कि मेरे को ये पीछे वाला थोड़ा ऊपर होना चाहिए, ये आगे वाला नीचे होना चाहिए, तो उसके लिए क्या करना होगा, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, मैं इधर पे करूँगा एक डालूँगा अलग से F F D, control point लिया, एफ डी में सेलेक्ट किया, तो ले लेता हूँ नीचे, पीछे वाले को कर लेते हैं ऊपर।
नहीं नहीं, ऐसे काम नहीं बनेगा। अब सही है। मैंने एफ एफ डी को ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ कर दिया था, मैंने अभी फिर से ऊपर कर दिया, अब सही है, अब परफेक्ट है। ठीक है, ऐसे क्रिएट कर सकते हैं। बीच में अलग से एक चैम्फर बॉक्स डाल दो या फिर स्पेयर डाल दो, उसको स्मूथ कर लो। एफ एफ डी लेता हूँ, three x three, centre point को लिया और खींचा, साइड वाले पॉइंट को लिया, बाहर की तरफ खींचा, बस मैश स्मूथ। ठीक है, ये एक आइडिया दे दिया कि इस तरह से बना सकते हैं अगर बनाना चाहे तो। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
pixelnil.com, यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।
इस तरह की और भी वीडियो देखना चाहते हो आप लोग तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाजू के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।